जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Ahamad Technology पे। दोस्तों कैसे हैं आप सभी? उम्मीद है आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे और अपनी o level की तैयारी काफ़ी अच्छे से कर रहे होंगे। आप सभी जानते हैं JANUARY 2023 में जो o level के एग्ज़ाम होने वाले हैं, 14 जनवरी से आपके एग्ज़ाम स्टार्ट होंगे, यानी 14 जनवरी को आपका M1 का पहला एग्ज़ाम होगा, जो कि नेलेट की ऑफिशियल वेबसाइट पे नोटिस था। ठीक है, हो सकता है इसके बाद ये डेट चेंज भी हो, लेकिन जो अभी तक उन्होंने डेट दी है उसी को आप फाइनल डेट मान के तैयारी करें। ठीक है, M1-R5 की हमारी 2-3 क्लासें हो चुकी हैं, कहने का मतलब लिब्रे ऑफिस मैंने आपको पूरा करा दिया है, उसके MCQ भी सारे करा दिए हैं। वीडियो नहीं देखी है तो ज़रूर देख लेना उसको, काफ़ी हेल्प आपको वहाँ से मिलने वाली है। M2-R5 में ये हमारी पहली क्लास है, M2-R5 की लगभग 8 क्लासें होंगी और जो इनको कर लेगा अच्छे से पास तो कम से कम वो हो ही जाएगा। ठीक है, और अच्छी मेहनत कर ली तो कम से कम बी से ए ग्रेड आप ला सकते हैं अगर आपने ढंग से तमीज़ से मेहनत कर ली है। ठीक है, तो देखिए ये पहली वीडियो है, मैंने आपको बताया 7 से 8 वीडियो M2-R5 की आएंगी। एक वीडियो में 25 क्वेश्चन पे हम डिस्कस करेंगे। ठीक है, थोड़ा पढ़ाएंगे लेकिन ऐसा पढ़ाएंगे कि आपके दिमाग में वो रहे। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर 1 पे देख लीजिए, क्वेश्चन इंग्लिश में है। बहुत सारे बच्चों के ये मतलब क्वेरी आ रही थी कि सर इंग्लिश में लाइए, इंग्लिश में लाइए। बहुत सारे बच्चे बोलते हैं कि हिंदी में लाइए। तो देखिए दोनों लैंग्वेज में क्वेश्चन को लिखना पॉसिबल नहीं है, लेकिन क्वेश्चन को मैंने इंग्लिश में लिखा है, लेकिन ये गारंटी है कि आपको ऐसा बिल्कुल नहीं लगेगा कि आप क्वेश्चन इंग्लिश में पढ़ रहे हैं। और इतनी इंग्लिश तो सभी को आती है कि आप क्वेश्चन को हिंदी में समझ सकें कि आपसे पूछना क्या चाहता है, उसका मतलब क्या है हिंदी में। ठीक है, लेकिन फिर भी अगर आप इतनी भी नहीं समझ पाते तो मैं आपको बताऊँगा कि क्वेश्चन में पूछा क्या गया है, बिल्कुल भी आपको ऐसा नहीं लगेगा कि आप क्वेश्चन इंग्लिश में पढ़ रहे हैं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 1 में आपसे पूछा गया है HTML की फुल फॉर्म क्या है। आप सभी को दिख रहा होगा HTML stand for. अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर दीजिए और वीडियो को लाइक और शेयर सभी कर दें। HTML की फुल फॉर्म आपसे पूछी है, HTML का पूरा नाम क्या है। तो HTML की फुल फॉर्म आप सभी जानते होंगे अगर आपका o level का एग्जाम है M2 का, hyper text markup language, option number B इसके देखिए सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, option number B hyper text markup language इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 2 पे है WWW का फुल फॉर्म क्या है। वर्ल्ड वाइड वेब इसकी फुल फॉर्म होती है, आप सभी जानते हैं। तो देखिए किस ऑप्शन पे लिखा है आपका world wide web. Option number C पे आपके लिखा है वर्ल्ड वाइड वेब, यानी ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, साथ साथ आप कॉपी पेन लेके बैठिए, जो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट होगा उसको बताऊंगा। ये भी इंपॉर्टेंट है लेकिन ये कॉमन क्वेश्चन है, ये सभी को याद होते हैं। ठीक है, तो आप इनको ना लिखें कोई बात नहीं, चल जाएगा। क्वेश्चन नंबर 3 पे है HTTP की फुल फॉर्म क्या है। HTTP का पूरा नाम क्या है आपसे पूछा गया है यहाँ पे, बताइए। हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल होता है। ये जितने भी प्रोटोकॉल होते हैं HTTP, SMTP, FTP, ठीक है, POP3, सारे इंपॉर्टेंट है। आपसे एक क्वेश्चन जरूर पूछा जाएगा फुल फॉर्म में, चाहे वो HTTP होगा, SMTP होगा, FTP होगा या POP3 होगा, कहीं से भी आ सकता है। एक क्वेश्चन तो कन्फर्म आएगा और ज़्यादा भी आ सकते हैं। तो HTTP की फुल फॉर्म होती है हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल और FTP की फुल फॉर्म होती है फाइल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल, ठीक है। एस एम टी पी की होती है सिंपल मेल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल, और पी ओ पी थ्री की होती है पोस्ट ऑफिस प्रोटोकॉल। ये वर्जन थ्री में अवेलेबल है अभी, तो इसके लिए इसके सामने थ्री लगाया जाता है, इसको पी ओ पी थ्री बोलते हैं, ठीक है। सारे जो प्रोटोकॉल इंपॉर्टेंट है, इनकी फुल फॉर्म आपको याद होनी चाहिए। तो hyper text transfer protocol question number तीन का सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए पे ही आपका जो है सही आंसर लिखा हुआ है, ठीक है, hyper text transfer protocol. Question number four में है dash is known as father of world wide web. World wide web के पिता यानी डब्ल्यू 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 के पिता किसको कहा जाता है, ये आपसे पूछा गया है क्वेश्चन नंबर फोर में, बताइए। तो टिम बर्नर्स ली आप सभी ने नाम सुना भी होगा इसका, ये मतलब इन्होंने कब बनाया था इसको, ये आप सभी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना। इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा Tim Berners Lee. Question number five में है आईपी स्टैंड फॉर, आईपी का पूरा नाम क्या है, इंटरनेट प्रोटोकॉल इसको बोलते हैं, आप सभी जानते हैं। तो क्वेश्चन नंबर पाँच का सही आंसर हो जाएगा आपका option number C, internet protocol, ठीक है जी। क्वेश्चन नंबर सिक्स में है N dash is a company that provide internet access to user और सब्सक्राइबर और ऑफ इट्स सर्विस। बताइए आपको ये, आप जो इंटरनेट यूज़ करते हैं ये आपको कौन प्रोवाइड कराता है। क्वेश्चन हिंदी में आपको बोलूँ अगर मैं, एक कंपनी है जो उपयोगकर्ताओं को यानी यूज़र को, ठीक है, और अपने ग्राहकों को सेवा प्रदान करती है इंटरनेट की, उसको क्या बोलते हैं, वो कौन सी कंपनी है, तो बताइए। तो उसको आईएसपी आपने सुना होगा, आईएसपी है ना, इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर। इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। आप देखिए डी पे लिखा हुआ है आपका आईएसपी, ठीक है। फुल फॉर्म भी पूछ सकता है आपसे आईएसपी की, तो इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर इस क्वेश्चन का सही ऑप्शन नंबर डी आंसर हो जाएगा। इसकी फुल फॉर्म भी आपको याद होनी चाहिए। क्वेश्चन नंबर सात में है the process of transferring files from a web page on the internet to your computer is called, उसको क्या कहते हैं बताइए। इंटरनेट पर एक वेब पेज से आपके कंप्यूटर पर फाइलों को स्थानांतरित यानी ट्रांसफ़र करने की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है, ये आपसे पूछा गया है, बताइए। तो उसको क्या कहते हैं सर, डाउनलोडिंग कहते हैं ना। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा, उसको हम डाउनलोडिंग कहते हैं, ठीक है। इंटरनेट से फाइल को अपने कंप्यूटर में डाउनलोड करने को हम डाउनलोडिंग कहते हैं। क्वेश्चन नंबर आठ में लिखा गया है moving from one website to another is called, एक वेबसाइट से दूसरी वेबसाइट पर जाने को क्या कहते हैं बताइए। एक वेबसाइट से दूसरी वेबसाइट पर जाने को हम क्या कहते हैं, ये आपसे यहाँ पर पूछा गया है। तो उसको क्या बोलते हैं, आपको ऑप्शन दिख रहे होंगे। ऑप्शन नंबर ए पे ट्रांसफरिंग, ऑप्शन नंबर बी पे है शिफ्टिंग, ब्राउजिंग या लोडिंग। तो उसको हम क्या बोलते हैं जी, ब्राउजिंग बोलते हैं, ठीक है। क्या बोलते हैं उसको, हम ब्राउजिंग बोलते हैं। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन पे है verification of a login name and password is known as, बताइए। जब भी आप अपने किसी आईडी में लॉगिन करते हैं आईडी पासवर्ड डाल के, तो उसको क्या बोलते हैं बताइए।
क्या बोलते हैं उसको? क्या उसको कॉन्फ़िगरेशन बोलते हैं, एसेसिबिलिटी, ऑथेंटिकेशन या लॉगिन बोलते हैं, बताइए। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर आपको क्या लगता है? आप सभी, आपने अगर कोई बैच भी कहीं पर ले रखा है या आपने कहीं पर आईडी बना रखी है तो आप अपनी लॉगिन आईडी और पासवर्ड डाल के ही उसको लॉगिन कर सकते हैं, ताकि कोई दूसरा पर्सन आपकी उस लॉगिन में, उस आईडी को लॉगिन ना कर सके। तो उसको क्या बोलते हैं? ऑथेंटिकेशन बोलते हैं, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा, ऑथेंटिकेशन, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थ्री, सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, पूछे जा चुके हैं o level exam में। दस पे है, dash is the oldest and most popular of communication between computer, बताइए कंप्यूटरों के बीच में कम्युनिकेशन का सबसे अच्छा साधन कौन सा है, बताइए, और सबसे पुराना भी होना चाहिए। तो क्वेश्चन नंबर दस का आंसर सही सभी को आपको बताना है, बिल्कुल सही आंसर आपको बताना है। तो उसको क्या बोलते हैं? सबसे पुराना भी है तो ओल्डेस्ट भी है और मोस्ट पॉपुलर भी है आपका ईमेल, ठीक है। ईमेल की फुल फॉर्म होती है इलेक्ट्रॉनिक मेल। क्वेश्चन नंबर ग्यारह में आपसे पूछा गया है, the internet support a large system called the, बताइए, private network access, world wide web, world wide access point, network access point. Question number ग्यारह का सही आंसर आपको बताना है, बताइए इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या होने वाला है, बताइए दोस्तों, सोचिए इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या होने वाला है। तो उसको वर्ल्ड वाइड वेब बोलते हैं, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा, वर्ल्ड वाइड वेब, ठीक है ना। क्वेश्चन नंबर बारह में पूछा गया है, dash are set of rule and procedure और कम्युनिकेटिंग, बताइए उसको प्रोटोकॉल्स बोलते हैं, नियमों का समूह, ठीक है। ये जहाँ भी आपसे पूछेगा सेट ऑफ रूल्स तो उसको नियमों का समूह यानी प्रोटोकॉल बोलते हैं। जो प्रोटोकॉल मैंने अभी आपको बताए, S M T P, P O P three और आपका एस एच टी टी पी हो गया, पी ओ पी थ्री हो गया, ये सब आपके प्रोटोकॉल हैं। अगर आपसे पूछे कि मेल प्राप्त करने के लिए किस प्रोटोकॉल का यूज़ करते हैं और मेल भेजने के लिए किसका, तो मेल भेजने के लिए सिंपल मेल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल और मेल प्राप्त करने के लिए पी ओ पी थ्री जो आपका पोस्ट ऑफिस प्रोटोकॉल है वर्जन थ्री में अवेलेबल, उसका यूज़ करते हैं। फाइलों को ट्रांसफ़र करने के लिए इंटरनेट पर एफ टी पी का यूज़ करते हैं, ठीक है। ये आप सभी को याद होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर तेरह में पूछा गया है, is computer connected to internet must, वो किससे जुड़े होते हैं बताइए। एक आईपी एड्रेस होता है अपना कंप्यूटर का, आप सभी जानते हैं, हर कंप्यूटर का अपना एक आईपी एड्रेस होता है, तो उसी से वो जुड़े रहते हैं। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा, have an unique IP address, ठीक है। इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। सारे के सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैं आपसे बार बार बोल रहा हूँ, साथ में कॉपी पेन लेके बैठिए ताकि आप इनको लिख भी सकें, और लिख नहीं पाते तो कम से कम इनको आप स्क्रीनशॉट ले लें या दिमाग में इस तरीके से रख लें कि एग्जाम में क्वेश्चन आएगा तो ऑप्शन देखते ही आप समझ जाएंगे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर चौदह पे है, ए होम पेज इज, बताइए होम पेज क्या है, बताइए होम पेज क्या है, आपसे पूछा गया है, होम पेज क्या है।
बताइए दोस्तों। An index of encyclopedia articles where all internet data is stored required for access, ये तो सभी होगा नहीं, बताइए उस क्वेश्चन नंबर चौदह का सही आंसर क्या होने वाला है भाई, बताइए। क्वेश्चन नंबर चौदह का सही आंसर क्या होने वाला है? तो इसका सही आंसर आपका हो जाएगा the first page of a website. बहुत ईजी क्वेश्चन है और आप इसको क्वेश्चन का अगर नहीं सोच पा रहे हैं तो आपकी गलत बात है। होम पेज किसको बोलते हैं? वेबसाइट के पहले पेज को ही होम पेज बोलते हैं। तो ये सारे ऑप्शन जो है क्या ये आपको सही लग रहे हैं? नहीं लग रहे ना, तो ऑप्शन नंबर डी ही इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पंद्रह में है employee in an organisation can use a part of the private internet is called. बताइए बताइए इस क्वेश्चन का सही आंसर भी क्या होने वाला है? एक संगठन में कर्मचारियों या निजी इंटरनेट के भाग का उपयोग कर सकता है जिसे हम क्या कहते हैं? बताइए। जो कर्मचारी होते हैं निजी इंटरनेट का यूज कर सकते हैं तो उसको हम क्या कहते हैं? तो उसको हम सर कहते हैं एक्स्ट्रानेट। क्या कहते हैं? एक्स्ट्रानेट कहते हैं। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर होने वाला है। क्वेश्चन नंबर सोलह में है, पच्चीस क्वेश्चन है, ज़्यादा घबराइएगा नहीं, आपको ध्यान से पढ़ लेना है। Dash is a document commonly written in hyper text markup language, यानी एच टी एम एल में लिखा हुआ एक डॉक्यूमेंट है, एक दस्तावेज है, that is accessible through the internet और other network using an internet browsing browser. बताइए इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या होने वाला है भाई? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये बहुत ही। आमतौर पर जैसे कोई आपका डॉक्यूमेंट है जो कि एच टी एम एल में लिखा गया है, ठीक है, जो इंटरनेट या अन्य नेटवर्क के माध्यम से इंटरनेट ब्राउज़र का उपयोग करके पहुंचा जा सकता है, उसको क्या बोलते हैं, ये आपसे पूछा गया है। तो सर उसको हम वेब पेज बोलते हैं। क्या बोलते हैं उसको हम? उसको सर हम वेब पेज बोलते हैं। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, बी पे आपको टिक लगा लेना है। क्वेश्चन नंबर सत्रह पे है, in order to upload a H T M L file to a web server you see. जब आप एच टी एम एल में कोई फाइल अपलोड करते हैं वेब सर्वर पर तो उसको आप कैसे देखते हैं? H T T P, S M T P, T C P या एफ टी पी। सारे ऑप्शन आपके सामने हैं और इनकी फुल फॉर्म आपको ज़रूर याद होनी चाहिए। बताइए, मैंने अभी आपको बताया था फाइलों को ट्रांसफ़र करने के लिए किसका प्रोटोकॉल कर, किस प्रोटोकॉल का यूज़ करते हैं। तो एच टी टी पी की फुल फॉर्म होती है, फुल फॉर्म आप सभी लिख लें इनकी, हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल। एक फुल फॉर्म सौ प्रतिशत आएगी, ये मेरी गारंटी है। एस एस एम टी पी का simple mail transfer protocol, T C P का ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल और एफ टी पी का फाइल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल। चारों की चारों फुल फॉर्म आपको याद होनी चाहिए, चारों की चारों फुल फॉर्म इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इस क्वेश्चन का सही आंसर आपका हो जाएगा option number A, F T P. Question number अट्ठारह में है, a web page is a a web page is a located using a dash. बताइए, universal record linking, uniform resource locator. इस इस क्वेश्चन का सही आंसर रहेगा। फुल फॉर्म पूछ रहा है यूआरएल की, तो uniform resource locator option number B पे ही लिखा है, अगर आपको दिख रहा होगा uniform resource locator option number B इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस में है, which of the following protocol is used for W W W. W W W के लिए किस प्रोटोकॉल का यूज किया जाता है, ये आपसे पूछा गया है, बताइए।
तो किसका यूज़ करोगे आप? देखिए मेल, अगर बात होती मेल की तो हम एस एम टी पी लगा देते, ठीक है। फाइलों के ट्रांसफ़र करने की बात होती तो हम सर एफ टी पी लगा देते, और ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल की बात होती तो ये भी गलत हो जाएगा। लेकिन सही आंसर आपको क्या लगता है? एच टी टी पी यानी हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल का यूज़ करते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 19 का ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 20 पे है आपका, a web page display a picture, what tag was use to display the picture. आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिए, ताकि हमें भी थोड़ा मोटिवेशन मिले आपके सब्सक्राइब से, लाइक से और शेयर सभी करें। लाइक करने में कंजूसी मत किया करें आप, लाइक करने में आपका कोई पैसा नहीं लगता। बहुत सारे रील आप लाइक करते हैं, कॉमेडी देखते हैं, उनको लाइक करते हैं, तो जो कोई पढ़ाता है भाई सभी को आप लाइक करें, ठीक है। तो बताइए इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या होने वाला है? क्वेश्चन नंबर 20 का, a web page display picture, एक वेब पेज है, ठीक है, जिस पे आपको एक तस्वीर प्रदर्शित हो रही है, एक, पर, एक तस्वीर यानी एक फ़ोटो शो हो रहा है। उस चित्र को आप प्रदर्शित करने के लिए किस टैग का यूज़ करते हैं, ये आपसे पूछा है। तो I am जी का यूज़ करते हैं सर। किसका यूज़ करते हैं? I am जी। ये एच टी एम एल में जब आप टैग्स पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि कौन कौन से टैग होते हैं। एक वीडियो बनाऊंगा ओनली टैग्स की, जहां सारे इंपॉर्टेंट टैग आपको बताऊंगा जो एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर इस 21 का सही आंसर आपको बताना है, बताइए। A piece of icon और image on a web page associated with another web page is called dash, U R L, hyperlink, plugin या कनेक्ट, कनेक्शन, बताइए। क्वेश्चन नंबर 21 का आपको सही आंसर बताना है कि सही आंसर क्या होने वाला है। किसी अन्य वेब पेज से जुड़े वेब पेज पर आइकन या छवि का एक टुकड़ा क्या कहलाता है? उसको हाइपरलिंक बोलते हैं। क्या बोलते हैं रे? उसको सर हाइपरलिंक बोलते हैं। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। आपको कोई प्रॉब्लम तो नहीं हो रही है, ये ज़रूर बता देना कमेंट बॉक्स में। क्वेश्चन इंग्लिश में है तो हिंदी वाले बच्चों को कोई प्रॉब्लम तो नहीं हो रही है, लेकिन एग्जाम में आपको क्वेश्चन जो है हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में मिलेगा, तो घबराने की कोई भी आपको ज़रूरत नहीं है, ठीक है। इंग्लिश और हिंदी दोनों में मिलेगा, जिसमें भी आप कंफर्टेबल हैं, जिसमें भी आप पढ़ सकते हैं उसे पढ़ के आंसर अपना बता सकते हैं। लेकिन यहाँ पे भी आपको ऐसा नहीं लग रहा होगा कि आप इंग्लिश में पढ़ रहे हैं, हिंदी में आपकी उसको साथ साथ ट्रांसलेट कर रहा हूँ। क्वेश्चन नंबर 22 में आपसे पूछा गया है, dash is a computer program running to serve the request of another program, तो उसको क्या बोलते हैं? क्वेश्चन नंबर 22 का सही आंसर आपको बताना है, बताइए। एक कंप्यूटर प्रोग्राम है जो अन्य प्रोग्राम के अनुरोधों को पूरा करने के लिए चल रहा है, तो उसको सर्वर बोलते हैं। क्या? उसको सर्वर बोलते हैं। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा, सर्वर, ठीक है जी। क्वेश्चन नंबर 23 में आपसे पूछा गया है, a web cookies is a small piece of data, बताइए क्वेश्चन नंबर 23 का क्या आंसर होने वाला है। एक वेब कुकी डेटा का एक छोटा सा टुकड़ा है, बताइए।
Sent from a website and stored in user web browser while a user is a program website. एक वेबसाइट से भेजा गया और उपयोगकर्ता को वेब ब्राउज़र में संग्रहित किया गया जब उपयोगकर्ता एक वेबसाइट ब्राउज कर रहा था। क्या इसका ये आंसर होने वाला है? तो इसका यही आंसर होने वाला है, ठीक है। बाकी को पढ़ने की ज़रूरत ही नहीं है जब हमें आंसर अपना मिल गया है। तो इस क्वेश्चन का वही सही आंसर हो जाएगा option number A. Question number 24 में है program are automatically loaded and operate as a part of browser, उसको क्या बोलते हैं बताइए। प्रोग्राम स्वचालित यानी समय रूप से लोड होते हैं और ब्राउज़र के एक भाग के रूप में संचालित होते हैं, तो उसको क्या बोलते हैं? प्लगइन बोलते हैं। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा प्लगइन्स, ठीक है जी। क्वेश्चन नंबर 25 में आपका लास्ट क्वेश्चन है, a web page a website sorry a website dash structure is more important to a user than its physical structure, तो उसको हम क्या कहते हैं बताइए। आज का लास्ट क्वेश्चन है आपका, इसको हम क्या कहते हैं। ये सारे के सारे क्वेश्चन आपको Telegram Group में मिल जाएंगे, उसको जरूर ज्वाइन कर लें, वहाँ पे जाके आप सारे क्वेश्चन इनको पढ़ सकते हैं, रिवाइज कर सकते हैं, अपना रिवीजन कर सकते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 25 का सही आंसर आपका हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी लॉजिकल, ठीक है। इस इसमें पूछा यह गया है एक वेबसाइट की डैश यानी संरचना का उपयोगकर्ता के लिए उसकी भौतिक संरचना की तुलना में कितना अधिक महत्वपूर्ण है, ये कितना महत्वपूर्ण है, तो ये हो जाएगा आपका लॉजिकल, ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। क्लास कैसी लगी आपको ज़रूर बताना कमेंट बॉक्स में, और लाइक करने में कंजूसी बिल्कुल ना करें, जो भी आएगा लाइक करके ही जाएगा, और चैनल को भी सभी भाई सब्सक्राइब कर दें ताकि और वीडियो का नोटिफिकेशन आप मिस ना कर सकें, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।